Hello students, welcome back to Talent Scout Academy. आज की video में हम tenth class mathematics chapter number 12 area related to circles की एक्सरसाइज 12.2 के क्वेश्चन नंबर फिफ्थ और सिक्स को सॉल्व करेंगे। इसकी लास्ट video में हमने इसके क्वेश्चन नंबर चार तक को सॉल्व किया था। यदि आपने इसकी लास्ट video नहीं देखी तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाकर आप इसकी लास्ट video को देख सकते हैं। आज की video में हम 12.2 के क्वेश्चन नंबर फिफ्थ और सिक्स को सॉल्व करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। फिफ्थ क्वेश्चन में देखिए, ये कह रहा है in a circle of a radius 21 centimetre an arc subtends 60 degree at centre. एक रेड एक सर्कल है जिसका रेडियस है 21 सेंटीमीटर, उस सर्कल का आर्क सेंटर पे 60 डिग्री का एंगल बनाता है। तो हमें फाइंड करना है length of arc, area of the sector formed by the arc and area of the segment. हमें तीन चीज़ें निकालनी है। सबसे पहले मैं निकालना लेंथ ऑफ आर्क, दूसरा मैं निकालना area of the sector formed by the arc, उस आर्क द्वारा बनाए गए सेक्टर का एरिया, और फिर हमें area of the segment formed by the chord, और उसके कॉर्ड द्वारा बनाए गए सेगमेंट का हमें एरिया निकालना है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, ये हमारे पास एक सर्कल है। इस सर्कल में मान लीजिए ये हमारे पास एक आर्क है ए और बी, तो हमें इस आर्क की लेंथ निकालनी है। ये आर्क हमारे पास माइनर आर्क है, तो यहाँ पे हमें आर्क की लेंथ निकालनी है। ये आर्क सेंटर पे, ये आर्क सेंटर पे 60 डिग्री का एंगल बनाता है, तो ये आर्क सेंटर पे 60 डिग्री का एंगल बना रहा है, तो हमें इसकी हमें लेंथ निकालनी है, तो लेंथ ऑफ हमें आर्क निकालनी है। तो लेंथ ऑफ आर्क हमें निकालने के लिए सबसे पहले हमें रेडियस चाहिए। रेडियस हमारे पास है 21 सेंटीमीटर, तो हमारे पास रेडियस है 21 सेंटीमीटर, 21 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हम निकालते हैं length of arc, length of arc, length of arc होता है theta upon 360 2 pi r. आप इसको सॉल्व कीजिए। थीटा यानी कि एंगल, एंगल हमें दे रखा 60 डिग्री अपॉन में 360, पाई की वैल्यू 2 इंटू पाई 22 अपॉन में 7, और आर हमें गिवन है 21 सेंटीमीटर। तो रेडियस हमें गिवन है 21 सेंटीमीटर और एंगल हमें गिवन है 60 डिग्री। लेंथ ऑफ आर्क होता है theta upon 360 2 pi r, theta की वैल्यू 60 अपॉन 360 2 पाई की वैल्यू 22 अपॉन में 7 इंटू 21। आप इसको सॉल्व कीजिए, ये से कट गया 6 को काटे यहाँ पे 3 और 3 से ये 7 गया, 7 से 7, तो हमारे पास लेंथ ऑफ आर्क आ गई ट्वेंटी, ट्वेंटी टू सेंटीमीटर। तो length of arc.
लेंथ ऑफ आर्क, तो आर्क की लेंथ आ गई 22 सेंटीमीटर। अब हमें निकालना है यहाँ पर area of sector form by the arc. अब हमें निकालना है इस सेट, इस आर्क द्वारा बने सेक्टर का एरिया। चलिए फाइंड आउट करते हैं। तो सेकंड पार्ट में देखिए हमें निकालना था area of corresponding sector form by an arc. हमें रेडियस गिवन है 21 सेंटीमीटर, एंगल गिवन है 60 डिग्री, तो कॉरस्पॉन्डिंग सेक्टर का एरिया होगा theta upon 360 pi r square. Theta की वैल्यू 60 अपॉन 360 इंटू 22 अपॉन में 7 इंटू आर, आर हमें 21 है तो 21 इंटू 21 आप इसको सॉल्व कीजिए, 11 इंटू 21 इनकी मल्टीप्लाई कीजिए तो 231 यानी कि 231 स्क्वायर सेंटीमीटर हो जाएगा हमारा एरिया ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग सेक्टर। तो एरिया ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग सेक्टर निकालने के लिए आप theta upon 360 pi r square का फॉर्मूला अप्लाई कीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। अब हमें निकालना है इसका थर्ड पार्ट। अब देखिए थर्ड पार्ट में हमें निकालना है area of segment, area of segment A P B. तो एरिया ऑफ सेगमेंट निकालने के लिए हम एरिया ऑफ सेक्टर में से एरिया ऑफ ट्रायंगल को माइनस कर देंगे। एरिया ऑफ सेक्टर तो हम निकाल चुके हैं पार्ट टू में, एरिया ऑफ सेक्टर आया था हमारा 231 स्क्वायर सेंटीमीटर। अब हमें निकालना है एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल, तो सबसे पहले आप ट्रायंगल ए ओ बी में देखिए, यहाँ पर ओ ए और ओ बी ये दोनों आपस में इक्वल है क्योंकि ये रेडियस ऑफ अ सर्कल है और दोनों 21-21 सेंटीमीटर के, तो रेडियस ऑफ अ सर्कल। जिस, जिस ट्रायंगल के रेडियस इक्वल होते हैं तो उनके अपोजिट एंगल्स भी इक्वल होते हैं। तो यहाँ पर ओ ए ओ बी के बराबर है तो एंगल ए और एंगल बी ये दोनों भी आपस में बराबर होंगे, और एंगल सम प्रॉपर्टी लगाते हैं तो एंगल ए और एंगल बी ये दोनों हमारे पास आ जाएंगे ईच 60 डिग्री। तो ये दोनों एंगल हमारे पास आ जाएंगे, 60 डिग्री का ये भी आ जाएगा एंगल ए और 60 डिग्री का एंगल बी भी आ जाएगा। तो इससे रिजल्ट ये निकलता है कि angle A triangle A O B एक हमारे पास इक्विलेटरल ट्रायंगल है। तो triangle A O B is an equilateral triangle. और इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया होता है तो यहाँ पर अपन एरिया निकालिए, area triangle A O B. Equilateral triangle का एरिया होता है रूट में थ्री अपॉन में four into side square, root three upon में फोर, साइड हमारे पास है ट्वेंटी वन सेंटीमीटर, ये हमारे पास साइड है, साइड टू ट्वेंटी वन का स्क्वायर रूट थ्री अपॉन में फोर इंटू इसकी मल्टी ट्वेंटी वन का स्क्वायर हो जाएगा फोर फोर वन। तो हमारे पास आंसर आ गया चार सौ इकतालीस रूट में तीन अपॉन में फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हमारे पास आ गया यहाँ पर area of triangle A O B. अब हमें निकालना है एरिया ऑफ सेगमेंट। तो सेगमेंट का एरिया होगा एरिया ऑफ सेक्टर में से हमें एरिया ऑफ ट्रायंगल को माइनस करना है। तो एरिया ऑफ सेक्टर यानी कि ए ओ बी पी माइनस में area of triangle A O B.
तो area of segment form by the chord, ये हमारे पास आ जाएगा area of sector A O B P minus area of triangle A O B. Area of sector आया था हमारे पास 231, इसमें से हमें माइनस करना area of triangle A O B. Area of triangle A O B हमारे पास आया था 441 रूट में तीन अपॉन में फोर, ये हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा 231 माइनस चार सौ इकतालीस रूट थ्री अपॉन में फोर, ये हमारे पास आ गया एरिया ऑफ सेगमेंट। तो इस तरीके से एरिया ऑफ सेगमेंट निकालने के लिए सबसे पहले हमने एरिया ऑफ सेक्टर निकालना है। तो एरिया ऑफ सेक्टर हम पहले निकाल चुके हैं, जिसका आंसर था 231 स्क्वायर सेंटीमीटर। इसके बाद हमने एरिया ऑफ ट्रायंगल निकाला। ये हमारा एरिया ऑफ जो ट्रायंगल है ये एक प्रकार का इक्विलेटरल ट्रायंगल है, क्योंकि इसके दो साइड्स इक्वल हैं, तो इक्वल साइड्स के अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। तो एंगल सम प्रॉपर्टी से एंगल ए भी 60 डिग्री का होगा, एंगल बी भी 60 डिग्री का होगा। तो ए ओ बी हमारे पास एक इक्विलेटरल ट्रायंगल आ गया। और इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया होता है रूट में थ्री अपॉन में फोर साइड स्क्वायर, साइड हमारे पास है 21, इसको सॉल्व कीजिए और एरिया ऑफ सेक्टर में से ट्रायंगल ए ओ बी का एरिया माइनस कर दीजिए, तो हमारा आंसर आ जाएगा एरिया ऑफ सेगमेंट का। चलिए नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 देखिए, ये कह रहा है a chord of a circle of radius 15 centimetre subtend an angle of 60 degree at the centre. एक सर्कल है जिसका कॉर्ड सेंटर पे 60 डिग्री का एंगल सबटेंड कर रहा है, उसका रेडियस है 15 centimetre. Find the area of corresponding minor and major segment. तो हमें उसके माइनर सेगमेंट और मेजर सेगमेंट का एरिया निकालना है। पाई की वैल्यू हमें यूज करनी है 3.14 और रूट थ्री की वैल्यू यूज करनी है हमें 1.73। तो सबसे पहले देखिए ये हमें इसने एक सर्कल दिया है, ये हमारे पास एक सर्कल है, इस सर्कल का रेडियस 15 सेंटीमीटर है और इसका जो कोड है, ये मान लीजिए कोड है, ये कोड सेंटर पे 60 डिग्री का एंगल बनाता है। तो ये chord, chord A B centre पे 60 डिग्री का एंगल सबस्टेंड करता है। इसका रेडियस है 15 सेंटीमीटर और ये हमारे पास है 15 सेंटीमीटर। तो हमें इसके माइनर सेगमेंट, ये हमारे पास माइनर सेगमेंट है ए पी बी, और हमें इसके मेजर सेगमेंट यानी कि पी, इसको आर मान लीजिए, बी आर ए या ए आर बी, इसका एरिया निकालना है। ये हमारे पास major segment A R B और ये हमारे पास है minor segment A P B. तो सबसे पहले यहाँ पे हमें क्या निकालना है, area of sector. Area of sector में से हम एरिया ऑफ ट्रायंगल को माइनस कर देंगे तो हमारे पास एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट आ जाएगा। सबसे पहले हम यहाँ पे निकालते हैं एरिया ऑफ सेक्टर। हमें गिवन क्या है, हमें गिवन है Radius of a circle, circle का रेडियस हमें गिवन है, वो है हमारे पास 15 सेंटीमीटर और हमारे पास एंगल एट सेंटर, सेंटर पे जो हमारे पास एंगल है थीटा, वो हमारे पास है 60 डिग्री। तो सबसे पहले हम यहाँ पे निकालते हैं area of sector. Area of sector, area of a sector, area of a sector A O B P. Area of sector होता है थीटा अपॉन में 360 पाई आर स्क्वायर। एंगल हमें गिवन है 60 अपॉन 360 पाई की वैल्यू, पाई की वैल्यू हमें रखनी है 3.14, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 3.14 इंटू आर, आर हमें गिवन है 15, 15 इंटू 15। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, इससे कट जाएगा, यहाँ पर आ गया 6, इसको काट दीजिए तीन दूनी छः और तीन पंजे पंद्रह, फिर दो से इसको काट दीजिए, दो एक कम दो, दो पंजे दस और दो सत्ते चौदह। तो हमारे पास आ गया ये one point five seven into five into fifteen. अब आप इनकी मल्टीप्लाई कर लीजिए, 1.57 की मल्टीप्लाई 5 से और इसकी मल्टीप्लाई 15 से, 15 की मल्टीप्लाई करेंगे 5 से तो हो जाएगा हमारे पास 75। अब इसके आप मल्टीप्लाई कीजिए, इसकी मल्टीप्लाई करने पे आपका आएगा 75 इंटू सेवन, ये आ जाएगा हमारे पास one one seven point seven five square centimetre. तो हमारे पास एरिया ऑफ सेक्टर आ गया A O B, A O B P का एरिया ऑफ सेक्टर आ गया एक सौ सत्रह पॉइंट सेवन पॉइंट स्क्वायर सेंटीमीटर। अब हमें निकालना area of triangle, area of triangle यानी कि ए ओ बी में। अब देखिए यहाँ पे ट्रायंगल ए ओ बी में ओ ए ओ बी के बराबर है, रेडियस बराबर है। अगर इनके रेडियस बराबर है, ये ओ ए ओ बी के बराबर है, तो एंगल ए और एंगल बी ये भी इक्वल होंगे। Opposite angle to equal opposite sides is always equal, यानी कि किसी भी ट्रायंगल के दो साइड्स अगर इक्वल हो तो उनके अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। तो एंगल ए और एंगल बी भी इक्वल होगा, तो इसका मतलब एंगल ए भी 60 डिग्री का और एंगल बी भी हमारे पास 60 डिग्री का होगा। तो ए ओ बी एक हमारे पास इक्विलेटरल ट्रायंगल होगा। तो यहाँ देखिए इन ट्रायंगल ए ओ बी में, इस ट्रायंगल ए ओ बी में ओ ए और ओ बी ये इक्वल है ईच 15 सेंटीमीटर। तो इसका मतलब हमारे पास एंगल ए और एंगल बी ये भी इक्वल होंगे, दोनों एंगल कितने कितने के होंगे, 60 60 डिग्री के। तो इससे रिजल्ट ये निकलता है कि triangle A O B is an equilateral triangle. तो ये हमारे पास एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है। तो पहले हम इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया निकाल लेते हैं। तो area of triangle A O B, तो area of triangle equilateral triangle का एरिया होता है रूट में three upon four into side square, root three upon में फोर इंटू साइड, साइड हमारे पास यहाँ पर आर है यानी कि फिफ्टीन का square, root three upon four side square, side हमारे पास है फिफ्टीन का स्क्वायर, तो यहाँ पर हमारे पास फिफ्टीन का स्क्वायर हो जाएगा। अब हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आएगा रूट थ्री अपॉन फोर, फिफ्टीन का स्क्वायर होता है टू ट्वेंटी फाइव। आप इसको काटना चाहे तो काट सकते हैं। यहाँ पर आप रूट थ्री की वैल्यू कितनी है हमारे पास, one point seven three into two two five upon में फोर। अब आप इसको काट लीजिए, इसको इससे काटते हैं, चार पंजे बीस, चार छः चौबीस, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस। ये हमारे पास आ गया one point seven three into five six point two five. अब आप इसकी मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो आप अब one point seven three into five fifty six point two five की मल्टीप्लाई करते हैं तो ninety seven point three one two five हमारा आंसर आता है। अब हमें निकालना था इसका area of minor segment. Area of minor segment, area of minor segment, देखिए एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट होगा एरिया ऑफ सेक्टर में से, ये हमारे पास एरिया ऑफ सेक्टर है, इसमें से एरिया ऑफ ट्रायंगल को माइनस करना है। तो एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट होगा area of area of minor sector यानी कि A O B P, A O B P minus में area of triangle A O B. हमारे पास area of minor sector A O B P, इसका हमारे पास एरिया आया था one one seven point seven five, इसमें से हमें घटा करना था area of triangle A O B. Area of triangle A O B हमारे पास आया ninety seven point three one two five. अब अब इसको आप माइनस कर लीजिए, माइनस करते तो यहाँ पर आ जाएगा five seven three four point zero two centimetre square. तो ये हमारे पास आ गया एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट। तो एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट निकालने के लिए हमें सबसे पहले एरिया ऑफ सेक्टर निकालना है। तो एरिया ऑफ सेक्टर हमारा आएगा theta upon three sixty pi r square, वो हमारा आंसर आया था एक सौ सत्रह पॉइंट सेवन फाइव। इसके बाद हमें निकालना एरिया ऑफ ट्रायंगल जो कि इक्विलेटरल ट्रायंगल है। तो एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल होता है root three upon four side square, उसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आएगा ninety seven point three one two five. अब अब इन दोनों को माइनस कर दीजिए तो ये हमारा आ जाएगा एरिया ऑफ माइनर सेगमेंट। अब हमें निकालना है area of major sector.
हमें एरिया ऑफ मेजर सेक्टर निकालने के लिए हमें सर्कल के एरिया में से एरिया ऑफ माइनर सेक्टर को, माइनर सेगमेंट को माइनस करना है। तो हमें निकालना area of major segment. Area of major segment हमारा होगा ए आर बी। तो हमें ए आर बी यानी कि पूरे सर्कल में से हमें एरिया ऑफ ए पी बी यानी कि माइनर सेगमेंट को माइनस करना है। तो यहाँ पर हमारा आएगा area of major segment. Area of major segment होगा area of circle, area of circle minus में area of minor segment. Area of circle होता है pi R square. Area of minor segment, area of minor segment हमारा आया था 20.4375। अब आप इसको सॉल्व कीजिए, सात सौ छः, सात सौ छः पॉइंट फाइव, इसमें से माइनस कर दीजिए 24,375। अब हम इसको इसमें से माइनस करते हैं तो ये हमारे पास आ जाएगा five two six zero point six eight six centimetre square. तो इस तरीके से हमारे पास मेजर सेगमेंट का एरिया आ जाएगा छः सौ छियासी पॉइंट जीरो छः दो पाँच स्क्वायर सेंटीमीटर। आज की video में बस इतना ही। आप इन दो क्वेश्चनों की प्रैक्टिस कीजिए। नेक्स्ट video में हम इनके और क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। इसी प्रकार की नई video को देखते रहने के लिए चैनल को SHARE SUBSCRIBE कीजिए। नेक्स्ट video में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।